मत्य प्रदेश की खंडवा में भाजपा के एक पूर्व वरिष्ट पार्षत को टिकटना मिलने से उन्होंने निर्दलिये नामांकन दाखिल कर दिया उनका कहना था कि पार्टी में जम कर पठाबाद चल रहा है वह बीजेपी के साथ हैं बीजेपी की विचारदरावाले हैं उन्होंने गनेश तले की जनता की लगतार सेवा की है और जनता से पूछने के बाद जनता ने उन्हें कहा कि वह निर्दलिये खड़ा हों जिसके पर पर निर्दलिये खड़े हो रहे हैं बाजपा से नाराज नहीं है लेकिन पठाबाद से नाराज हैं नेताओं की इस समय चल रही नेतागिरी से नाराज हैं उनका ये कहना था कि पार्टी के लिए उन्होंने राद दिन एक किया पार्टी की कई दश्कों से सेवा कर रहे हैं और पार्टी के सकरिये जमीनी कारे करता होने के नाते उनका अधिकार बनता था परन्तु उनका टिकेट बिना किसी कारण से काट दिया गया क्योंकि पठावाद इस समय बीजेपी में हावी है आईए उनकी पूरी बात सुनवाते हैं कि आखिर उन्होंने इस पूरे मामले को में लेकर क्या कहा उनकी पूरी बात आपको सुननी चाहिए बाधिवात सीनियर नेता रहे हैं पार्षद रहे हैं क्या करना है कि पार्टी से नाराज हो कि नरदलीच नाराज मेरे जनता आपने देखा होगा कि कल भी बहुत सारे लोग उन थे, पिर यहां कि जनता वं थी, आपकी ये 27 साल की मेनत का बोले है पसीने का हम बोले फल आपको बोले देंगे आपकी जुली में बोले तो मैंने बोला ठीक है फिर अपन ने पहले मुआट की जंता से पूछे उसके बाद में अपन ने फाम बढ़े और जीत के आएंगे 101 परसंट दोनों तरफ से हम जीत के आ ना थानी टेकते हैं और उनके लिवे ने फिर ना उटाथे हैं पस सीधे यही बात है सीधे-सिदे क्या आएंगी जो चल रहे हैं पो जिनके जिनके पत्टे हों थे उनने टिकेट काटा दिये माफूर ने अपने अधमिई लिए विदायक ने अपने अधमिए मापूर ने ले लिया असाना certified मंदली लिये और जो वाड़ में जो काम करते हैं जो चठ के कार करता हैं जो कब वास्तों में काम करने वाला पीसेबी क्रूं कशाथं करने अंको दर किनार करते जह से दो किने किसी से जुड़े हुए थे हम किसी में किसी तो झुड़े हुए हर्ले हम सीधल वाड़ कीतर चंता यह बता दे Fi यूंगि Northeast लादा मंदिर है तो बनाट की बहुँ आपप भागवान झाल मैरे है पढ़सली कि तुम नम्हरे nousipeure कि किसको सपोर्ट करना चीए